तो भाई आ चुका है SSC CPO 2024 का NOTIFICATION, जिसके इंतजार में आप सभी लोग इतने टाइम से बैठे हुए थे। काफी बच्चे थे, NOTIFICATION आना था 15 फरवरी को, काफी बच्चे डिस्कशन कर रहे थे, बोले गुरुदेव NOTIFICATION अभी तक नहीं आया। और ऑब्वियसली यार इंतजार हर एक एस्पिरेंट्स को रहता है। तो वहां पर मैंने आप लोगों को डिटेल्ड वीडियो बनाकर समझाया भी था कि आखिरकार एसएससी का NOTIFICATION, SSC CPO का NOTIFICATION 15 फेब को क्यों नहीं आया। पुरानी वीडियोस के माध्यम से मैं आप सभी के सामने एक्चुअल डाटा रखने की पूरी पूरी कोशिश करता हूं। काफी बच्चे इस बात को मान भी गए और मैंने उस टाइम पे भी समझाया था आप सभी को कि भैया देखो NOTIFICATION डिले हो रहा है, एग्जाम में कोई लापरवाही नहीं होगी, एग्जाम उसी डेट पर होगा। ज्यादातर बच्चे बात को समझ गए, अपनी प्रिपरेशन में लग गए थे। बट फिर भी कुछ बच्चों के मन में धुकधुकी लगी रहती है, फिर से उनके मन के भाव उठना शुरू हुए कि भैया NOTIFICATION नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है। तो अगर आप मेरी 3 दिन पहले की वीडियोस को देखेंगे, मैंने वहां पर क्लियरली सबको समझाने की कोशिश करी थी कि भैया देखो आपका काम NOTIFICATION का नहीं है, आप स्टूडेंट हो, आपका काम है पढ़ाई करने का, आप पढ़ाई कीजिए, एग्जाम उन्हीं डेट्स को होएगा। और इनडायरेक्ट वे में समझाया भी था कि अगले 72 घंटे में आपका NOTIFICATION आ चुका होगा। 72 घंटे हो चुके हैं, NOTIFICATION आपके सामने है। SSC CPO 2024 का NOTIFICATION आ चुका है। कई अहम जानकारियां इस NOTIFICATION की शेयर करूंगा आज की इस वीडियो में और डिटेल्ड चर्चा करेंगे वीडियो के ऊपर। लेकिन मैं एक चीज आपको फिर से समझाना चाहता हूं, इस टाइम में ये अभी चल रहा है सोशल मीडिया का दौर, यहां पर आप तक इंफॉर्मेशन पहुंचाने वाले हजारों हैं। ये डिसाइड आपको करना पड़ेगा, ये फिल्टर आपको लगाना पड़ेगा कि कौन सही इंफॉर्मेशन पहुंचा रहा है और आपको अपनी जो इंफॉर्मेशन का सोर्स है वो जेन्युइन रखना पड़ेगा। रीजन ये है क्योंकि आज के टाइम में जो सबसे बड़ा कंपटीशन है वो इसी चीज का है। अगर आपकी तैयारी में जो आपके पास इंफॉर्मेशन आ रही है अगर वो करेक्ट है, जेन्युइन है, तो यकीन मानो ये आपकी तैयारी को बहुत ज़्यादा इन्हेंस करती है। कई लोगों को देखा है मैंने कि वो सब कह रहे थे, बोले सर NOTIFICATION अगर डिले हो रहा है, फॉर्म भी डिले होगा, एग्जाम डिले होगा। अब जो बच्चे एग्जाम डिले के चक्कर में अपनी तैयारी को स्लो डाउन कर चुके होंगे उनके लिए तो थोड़ी समस्या बनी ना। बट मैंने बार बार आप सभी को यही समझाया, जब भी आपने NOTIFICATION का जिक्र छेड़ा मैंने आपको हर बार क्या समझाया, NOTIFICATION साइड में करो, एग्जाम की तैयारी करो, एग्जाम 9, 10 और 13 मई को ही होगा और NOTIFICATION आपके सामने है, आप चेक कर लीजिएगा। मैं आपको दिखाना चाहूँगा NOTIFICATION से रिलेटेड कई चीज़ें, बट उन चीज़ों में सबसे पहले तो यही दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर आपको सीबीटी का आपको डेट कब का दे रखा है, 9, 10 और 13 मई 2024। थोड़ी सी जानकारी NOTIFICATION के बारे में और कर लेते हैं। आपको जरा NOTIFICATION का बता दूं, फॉर्म कब से भरा जा रहा है, 4 मार्च फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है। आप सभी लोग फॉर्म भर सकते हो, लेकिन कुछ इंफॉर्मेशन समझना जानना जरूरी है आपका।
क्योंकि एक ही बार फॉर्म भरना है, अगली बार के लिए तैयारी नहीं करनी है, तो पूरी बेहतर तरीके से तैयारी करनी है। तो जरा समझिए कुछ चीजों को। यहां पर 4 मार्च से आपका फॉर्म भरना स्टार्ट होगा। लास्ट डेट जो रहेगी फॉर्म की वो रहेगी 28 मार्च तक आप फॉर्म भर सकते हो। क्या हमें 28 मार्च का वेट करना चाहिए? बिल्कुल नहीं करना चाहिए। क्या हमें आज ही फॉर्म भर देना चाहिए? मेरे पर्सपेक्टिव से पूछो तो मैं फिर कहूंगा नहीं भरना चाहिए। रीजन क्या है? इस फॉर्म का NOTIFICATION दूसरों के मुंह से आप सुनना पसंद करेंगे। मैं हर बार बोलता हूं, जॉब आपको लेनी है, NOTIFICATION पढ़ने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है। आप दूसरों के मुंह से सुन के कि भाई NOTIFICATION में ये आया ये आया, आप खुद पढ़िए, आप तक सबसे सटीक इंफॉर्मेशन पहुंचेगी। कोई भी आपको बरगला नहीं सकता, क्योंकि NOTIFICATION खुद आपने पढ़ा है ऑफिशियल वेबसाइट का। आप खुद चीजों को पढ़ना, दूसरों पर भरोसा नहीं करना, और जहां कहीं पर डाउट लगे आप हमसे पूछिए। मैंने हेल्पलाइन नंबर इसीलिए दिया हुआ है और सबसे ज्यादा क्विक रिस्पॉन्स करता हूं इस पे। आपकी कोई भी समस्या होती मैं खुद बात करता हूं। कुछ चीजें और समझा देता हूं। लास्ट डेट पेमेंट की दे रखी है आपको, विंडो इन्होंने ओपन कर रखी है फॉर्म करेक्शन के लिए, लेकिन मैं वही कहता हूं कि क्यों गलतियां करना, मेरे हिसाब से आपको ये कॉलम दिखना ही नहीं चाहिए। नो डाउट बेहतर चीज है कि फॉर्म में अगर कोई फॉल्ट है तो आप करेक्शन कर सकते हो, बट क्यों ही इस चीज का स्कोप रखो आप। तो आप सिर्फ इतना समझो, नोटिफ फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है, 28 तारीख लास्ट डेट है, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका जो एग्जाम है वो होना है 9, 10 और 13 मई को। तो भैया तैयारी अगर बढ़िया चल रही होगी तो बहुत अच्छी बात है, और इन केस अगर नहीं चल रही है तो अभी से तैयारी करना शुरू कर दो, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है, 2 महीने का समय फिर भी है। मैथ मास्टर एप्लीकेशन पे तुम लोगों का फ्री कोर्स चल रहा है, जाकर के ज्वाइन कर लेना, ठीक है। चलिए कुछ चीजें और आप सभी को बता दूं। मन में यह था, बोले सर जी वैकेंसी कितनी आएगी, वैकेंसी कितनी आ जाएगी। पिछली बार आई थी कितनी, 1846। बोले सर इस बार कम होगी, कम होगी। मैंने क्या बोला था, बढ़ के आएगी, यही कहा था ना, बढ़ के आएगी। आप नोट करो, कैलकुलेट करना, 4187 वैकेंसी आई हुई है। 4187 वैकेंसी में अगर मैं दिल्ली के बारे में बात करूं तो दिल्ली में अगर लड़कों की बात करें 125 वैकेंसी है दिल्ली में, और वहीं पर लड़कियों के लिए वैकेंसी 61 वैकेंसी आई हुई है delhi police में। अच्छा, उसके बाद में अगर हम बाकी जीडी के बारे में बात करें तो 4001 वैकेंसी है। ये पूरा डाटा रखा हुआ है, ये देखिए टोटल 4001 वैकेंसी निकली हुई है। टोटल सबको कर जाएंगे, 4187 वैकेंसी है, पिछले साल से दुगने से भी ज्यादा है। सुनहरा मौका है, ऐसे मौके बार बार नहीं आएंगे। अब आपका ये डिसीजन रहेगा कि आपको इस मौके को जस्ट एक मौका रखना है या इसे प्रॉपरली ग्रैब करना है। मैं एक ही चीज आपको बताऊंगा, आपकी प्रिपरेशन में सही इंफॉर्मेशन का होना बहुत जरूरी है। इस एग्जाम से जुड़ी छोटी से छोटी जानकारी आप सभी के साथ इसी चैनल पर शेयर करूंगा। अभी तो ये NOTIFICATION जस्ट आया, आपकी इंफॉर्मेशन के लिए मैंने बनाया हुआ है ये वीडियो। आप NOTIFICATION निकालिए, अभी आपका काम है NOTIFICATION निकालो, पढ़ जाओ उसे, क्या-क्या पढ़ना होता है वो सब भी अभी समझाऊंगा। उसके बाद में आज ही शाम को, आप सभी को पता है शाम को 7 बजे लाइव आता हूं, आज ही शाम को पूरी डिटेल्ड चर्चा करूंगा SSC CPO के ऊपर, क्या-क्या फॉर्म में नई चीजें आई हैं। वैसे ज्यादा कुछ अपडेट नहीं किया उन्होंने, सिर्फ एक चीज के अलावा। तो बाकी और क्या-क्या नया है, क्या-क्या पुराना है, आपको कैसे फॉर्म भरना है, कहाँ आपसे गलती होगी, क्या आपको करना चाहिए, हर एक जानकारी पूरे विस्तार से डिस्कस करूंगा शाम को। जब वो डिस्कशन आपका कंप्लीट हो जाए, आपके मन के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं, नेक्स्ट डे से फॉर्म भरना शुरू कर दीजिए। सही तरीका ये है। बाकी आपको जो भी अपनाना है आप बिल्कुल अपना सकते हो। कुछ बातें और मैं आप सभी के सामने रख दे रहा हूं। रिजर्वेशन पॉलिसीज वगैरह सब वही हैं। एक जरूर इन्होंने पॉइंट जरा ग्लिच किया हुआ है, उस पर अगर मैं बात करूं तो age limit, age limit कब से कैलकुलेट करने की बात करी है भैया, 1 अगस्त 2024 से कैलकुलेट कर रहे हैं। यहां पर एक छोटा सा क्वेश्चन मार्क बनता है, इस पर जरा बात करने की जरूरत है। मैंने वही बोला था, एक पॉइंट है जहां पर चर्चा करने की जरूरत है, बट आपको बता दे रहा हूं age limit जो है वो 1 अगस्त 2024 से वो कैलकुलेट करने की बात कर रहे हैं। तो उन्होंने बोला है कि जिनकी भी डेट ऑफ बर्थ 2 अगस्त 1999 और 1 अगस्त 2004 के बीच में है या इन तक है, वो सब के सब एलिजिबल हैं फॉर्म भरने को लेकर के। बाकी जो भी फिजिकल पैरामीटर, अच्छा जो कंसेशन चल रहे थे, जो वहां पर रिलैक्सेशन मिल रहा है एज में, सब वही पुराने पैटर्न का है, कोई भी नया चीजें एड ऑन नहीं हुई है, बस वेबसाइट नहीं है, बाकी सब डाटा वही पुराना वाला है जिसको आप लोग अभी तक देखते रहे हो। कुछ चीजें अगर मैं और आगे बढ़ाऊं, बाकी जो रिक्वायरमेंट है, क्वालिफिकेशन है, सब की सब सेम है, कुछ भी नया नहीं अपडेट हुआ है। बस कुछ चीजों के बारे में और मैं आपको दिखाना चाह रहा हूं। ये रही एजुकेशन क्वालिफिकेशन। अब देखो एजुकेशन क्वालिफिकेशन का क्या सीन कर रखा है इन्होंने, इन्होंने क्या बोला हुआ है, education, educational qualification for all post of is bachelor degree. ध्यान देना, मैंने कल एक वीडियो बनाई थी ना, वहां पर एक डाउट क्लियर किया था, बोले सर हम अपेयरिंग में है, क्या सीन है। क्लियरली लिखा है हमें बैचलर डिग्री चाहिए किसी एक रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से या इसके इक्विवेलेंट कहीं पर से भी लिख रहे। Candidate who have appeared in their bachelor degree और equivalent examination can also apply, apply कर सकते हैं, लेकिन आगे का वर्ड सुनना वो सबसे ज्यादा जरूरी। क्या लिखा है, however they must pass essential qualification on और बिफोर, ध्यान देना ऑन और बिफोर मतलब अगर आप अभी अपीयरिंग हो, आपका फॉर्म नहीं आ, मतलब रिजल्ट नहीं आया हुआ है, तब ध्यान दो आप अप्लाई कर दो वहां पर, ठीक है। लेकिन जो आपका रिजल्ट है वो या तो ऑन मतलब उस डेट पर या उससे पहले आ जाना चाहिए। किस डेट से? बोले सर 1/8/2024 से पहले। अगर आपको लग रहा है कि आपका जो, अ, रिजल्ट है एक आठ दो हज़ार चौबीस से पहले आ जाएगा, आप अप्लाई कर सकते हो भले ही अपियरिंग हो। ऐसी बहुत सी जानकारियां आपके साथ शेयर करूंगा मेरे भाई, डिस्कशन बहुत जरूरी है और होना भी चाहिए। पूरी जानकारी रखूंगा शाम को सात बजे। अभी आप लोगों का सिर्फ एक होमवर्क है, NOTIFICATION डाउनलोड करो और पढ़ जाओ। अगर anuj sengar से पढ़ते हो ना तो anuj sengar के तरीके पे चलो, इन्फॉर्मेशन जेन्युइन रखो, एग्जैक्ट रखो। सुनी सुनाई बातों पर भरोसा करने वाला टाइम पुराना हो चुका है, अब आप मत कीजिएगा। बाकी जो कर रहे हैं उन्हें करने दीजिए, लेकिन आप तक सही अगर इन्फॉर्मेशन पहुंच रही तो आप भी उस चीज़ को अब अप्लाई करना शुरू कीजिए। मेरे पास अगर कोई सही इन्फॉर्मेशन आती है ना तो कैसे आती है? इसी तरीके से आती है। मैं सुनी सुनाई बातों पर भरोसा नहीं करता, आप भी मत कीजिए। यकीन मानिए, कभी भी आपने देखा होगा ना यूट्यूब पे कई बार कोई कुछ भी इंफॉर्मेशन बोल देता है। अभी बोल रहे, एक वीडियोस में बोल रहे थे, बोले एग्जाम होगा डिले, कहां पर जाएगा एग्जाम? बोले एग्जाम तो जाएगा जून के आसपास में। मैंने वीडियो बनाई थी तीन दिन पहले, तब भी बताया था एग्जाम नौ, दस और तेरह को ही होना है और फॉर्म बहत्तर घंटे में आ जाएगा। आ चुका है फॉर्म आप सभी के सामने। NOTIFICATION निकालो, पढ़ो, शाम को चर्चा करेंगे, उसके बाद फॉर्म भरना। समझ में आया ना? चलिए तो आज की वीडियो यहीं पर रोकते हैं। आपको होमवर्क दे दिया है, बाकी मुलाकात करेंगे शाम को, और हो सके तो वीडियो ये शेयर कर देना, ठीक है? ख्याल रखिएगा अपना, बाय बाय, टेक केयर।